हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN DUNIYA में। मैं संजय वर्मा। दोस्तों, अक्सर लोग फ्यूचर ट्रेड को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं। मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर फ्यूचर ट्रेड के बारे में बताइए, किस प्रकार से इस पर ट्रेड किया जाता है और कुछ ऐसा ट्रिक बताइए जिससे हम लोग डेली अर्न कर पाएँ। मार्केट आप लोग देख रहे होंगे बहुत ज़्यादा अभी इस समय बोरिंग चल रहा है, तो फ्यूचर ट्रेड का इस्तेमाल करके कुछ यहाँ से अर्निंग कर लिया जाए। तो आज मैं आप सभी के साथ फ्यूचर ट्रेड के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा, किस प्रकार से ट्रेड करते हैं, कुछ ट्रिक भी बताऊंगा जिससे हम डेली अर्निंग भी कर सकते हैं। लेकिन आप सभी को जितना सुंदर लग रहा है फ्यूचर ट्रेड बाहर से देखने में, अक्सर आप लोग स्क्रीनशॉट देखते होंगे, कुछ ऐसे ट्रेड भी देखते होंगे जिसमें एक हज़ार परसेंट तक, दो हज़ार परसेंट तक लोग फ्यूचर ट्रेड से बना रहे हैं। तो अक्सर वैसे स्क्रीनशॉट देख के ही लोगों का मन फ्यूचर ट्रेड के ऊपर आता है, क्योंकि जो स्पॉट ट्रेडिंग है उसमें इतने बड़े लेवल पे प्रॉफिट होना नॉर्मल मार्केट में कहीं ना कहीं देखा तो अभी नामुमकिन है। इस समय मैक्सिमम लोग का फंड अभी लॉस में चल रहा है, तो अभी और भी ज़्यादा उन लोग का माइंड फ्यूचर ट्रेड के ऊपर जाता है। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि वो जो परसेंटेज आप सभी को दिख रहा है उतना ही ज़्यादा रिस्क भी इसमें है। अगर कोई फ्यूचर ट्रेड का प्रॉफिट आप सभी को दिखा रहा है तो हो सकता है कि आपको लॉस के बारे में नहीं बताया जा रहा है। हम लोग स्पॉट ट्रेड में अगर कोई कॉइन बाई करते हैं फिफ्टी परसेंट वो लॉस में जाता है। जैसे आपने बिटकॉइन को बाई कर लिया पचास हज़ार डॉलर पे और वो नीचे आता है पच्चीस हज़ार डॉलर के करीब, तो हम लोग का फिफ्टी परसेंट करीब का लॉस यहाँ पे हो गया। लेकिन हम लोग के पास जो कॉइन पड़ा हुआ है उसको हम लोग होल्ड कर सकते हैं। आने वाले दिनों में बिटकॉइन जब पचास हज़ार डॉलर या साठ हज़ार डॉलर जाता है, हम लोग का जो लॉस है वो रिकवर हुआ और हम लोग प्रॉफिट में जा सकते हैं। लेकिन फ्यूचर ट्रेड में ऐसा होता है, अगर आपने कोई ट्रेड ओपन किया, आपके पास एक हज़ार डॉलर है और वो ट्रेड माइनस में चला जाता है, उसका जो लिक्विडेशन प्राइस है वहाँ तक प्राइस आ जाता है, तो आपका जो एक हज़ार डॉलर है वो जीरो हो जाएगा। मतलब आपके पास कोई भी फंड नहीं बचेगा। आप स्पॉट ट्रेड में तो आप होल्ड करके आने वाले समय में प्रॉफिट बना सकते हैं, लेकिन फ्यूचर ट्रेड में अगर लिक्विडेशन प्राइस पे आ जाता है आपका अमाउंट, तो आपका फंड लिक्विडेट हो सकता है। तो फ्यूचर ट्रेड के दोनों पहलू को आप लोग को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। फ्यूचर ट्रेड मतलब आप लोग को मान लीजिए एक शक्ति मिल गई है, आप आसमान में उड़ सकते हो, लेकिन अगर यहाँ पे आपको जानकारी नहीं है तो आप सीधे ज़मीन के नीचे गिरोगे और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, आपका फंड पूरी तरह से जीरो हो जाएगा। वैसे तो फ्यूचर ट्रेड करने के लिए आप सभी को बहुत सारे ऐसे एक्सचेंज देखने को मिल जाएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे जो बेस्ट एक्सचेंज है आज के समय वो है binance। Binance पे आप सभी को अच्छे खासे लेवल पे लिक्विडिटी भी मिलेगी और इसके अलावा बहुत सारे पेयर आप सभी को मिलेंगे फ्यूचर ट्रेड करने के लिए। इंडिया में अब लीगल भी हो चुका है, इंडिया में आप लीगल तरीके से इस पर ट्रेड भी कर सकते हैं। तो अगर आप लोग ने इस पर अकाउंट नहीं बनाया तो फटाफट जाके बना लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी को हमारा रेफर लिंक मिल जाएगा। अगर आप लोग हमारे रेफर लिंक का इस्तेमाल करते हैं तो आने समय में binance की तरफ से कोई गिववे होता है तो वो हमारे जितने भी binance यूजर हैं उनके साथ डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। और इसके अलावा जब हम लोग ट्रेड करते हैं तो बाइंग और सेलिंग करने में कुछ ट्रेडिंग फीस लगती है, तो उस फीस में भी आप सभी को डिस्काउंट मिल जाएगा। तो देखा जाए तो उस लिंक का इस्तेमाल करने में आप सभी का कोई भी लॉस नहीं है।
अब जब आप लोग अकाउंट बना लेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। ये मैं लैपटॉप में करके बताऊंगा। सेम इसी प्रकार से जो इसका एप्लीकेशन आप इस्तेमाल करेंगे तो सारे ऑप्शन इसी टाइप के आएंगे। अब आएंगे हम लोग फ्यूचर्स पे। आपके मोबाइल स्क्रीन पे भी सेम इसी प्रकार से दिख रहा होगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे USD M future, coin M future. तो इन दोनों में अंतर ये है कि ये जो कॉइन एम फ्यूचर है, यहाँ पे आपको आपके पास अगर बीटीसी पड़ा हुआ है या इथेरियम पड़ा हुआ है या सोलाना कॉइन पड़े हुए हैं, अगर आपके पास वो कॉइन पड़े हुए हैं तो आप उन कॉइन से फ्यूचर ट्रेड कर सकते हैं। और वहीं जो यूएसडी एम फ्यूचर है, इसका मतलब कि आप यहाँ पे जो ट्रेड ओपन करने जाएंगे उसके लिए आपके पास यूएसडीटी या यूएसडीसी होना चाहिए। तो हम आज जो ट्रेड करेंगे वो इसमें ही करेंगे। और आपको दिखेगा यहाँ पे बहुत सारे कॉइन आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे बिटकॉइन के अलावा आप देख सकते हैं बी एन बी है, इथेरियम है, बी सी एच है और इसके अलावा यू एस है, मतलब बहुत सारे आप सबको ट्रेडिंग पेयर यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पे जो ओपन है वो बिटकॉइन का है। ये आपको यहाँ पे चार्ट दिख रहा है, राइट साइड में आप सभी को सारे ऑर्डर दिख रहे हैं। अब यहाँ पे आप सभी को ऑप्शन आने स्टार्ट हो गए हैं। अब इसको आप लोग अच्छे समझ लीजिएगा। ये आइसोलेट और एक आ जाएगा आपका क्रॉस। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो जब आप ट्रेड करने जाएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन पूछेगा कि आप लोग क्रॉस मोड में ट्रेड करना चाह रहे हैं कि आइसोलेटेड मोड में। तो इन दोनों में अंतर ये है कि अगर आप क्रॉस में इस्तेमाल करेंगे, अपने ट्रेड को ओपन करेंगे, तो आपके पास जो यूएसडीटी पड़ा हुआ है फ्यूचर ट्रेड में, जैसे मेरे पास 52 डॉलर के करीब का पड़ा हुआ है, तो अगर आप केवल 10 डॉलर से ही ट्रेड ओपन करेंगे, बाकी 42 डॉलर है वो आपके बैलेंस में पड़ा हुआ है, तब भी अगर आपका फंड लिक्विडेट वाले अमाउंट के पास पहुंचेगा तो आपके पास जो बैलेंस पड़ा हुआ है 42 डॉलर करीब का, वो भी यहाँ पे यूज हो जाएगा, ठीक है। और वहीं आइसोलेटेड में क्या होगा कि अगर आपके पास 52 डॉलर करीब का पड़ा हुआ है फ्यूचर ट्रेड वॉलेट में बैलेंस, अगर आप केवल 10 डॉलर से ही ट्रेड ओपन कर रहे हैं तो आपका जो 42 डॉलर है उस पर कोई भी इंपैक्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो आप हमेशा से कभी भी ट्रेड करिएगा तो आइसोलेटेड वाले मोड का ही इस्तेमाल करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब नेक्स्ट आता है यहाँ पे लेवरेज। तो आप देख सकते हैं हाँ, वन एक्स से लेके वन ट्वेंटी फाइव एक्स तक का लेवरेज यहाँ पे दे रहा है। लेवरेज मतलब ये हो गया कि आपके पास एक लाख रुपए पड़े हुए हैं, आपने टेन एक्स का लेवरेज ले लिया, तो आपका जो एक लाख है और आपने टेन एक्स लेवरेज से अपना ट्रेड ओपन किया है तो उस एक लाख का वो जो एक्सचेंज है दस लाख कर देगा, मतलब आपको लोन के तौर पे वो दस लाख रुपए दे देगा। अब आपका जो ट्रेड है वो ओपन किया आपने और दस परसेंट के करीब का प्रॉफिट उसमें होता है, तो आपको वो जो दस परसेंट प्रॉफिट मिलेगा वो दस लाख के हिसाब से मिलेगा, मतलब दस लाख का दस परसेंट एक लाख रुपये हुआ। तो नॉर्मली देखा जाए तो हम लोग को अगर एक लाख से ट्रेड ओपन करते हैं दस परसेंट प्रॉफिट होता है तो हम लोग के पास केवल दस हज़ार होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आपने टेन एक्स का लेवरेज लिया है तो वो जो ट्रेड ओपन हुआ वो दस लाख से ओपन हुआ है, दस लाख का दस परसेंट हो गया एक लाख, मतलब आपने एक लाख से ट्रेड ओपन किया, केवल दस परसेंट मार्केट ऊपर गया तो आपका जो फंड हो गया दो लाख के करीब का, मतलब कि हंड्रेड परसेंट करीब का दुगना आपने कर दिया केवल दस परसेंट में ही। तो ये फ़ायदा होता है फ्यूचर ट्रेड में लेवरेज लेने का, यहाँ पे ट्रेड करने का। बाकी इसी का उल्टा आपको बता दूं, अगर आपने एक लाख से ट्रेड ओपन किया और आपका ट्रेड अपोजिट जाने लगा, मतलब कि लॉस में जाने लगा, तो केवल 10 परसेंट ही वो अगर नीचे आता है तो आपका जो एक लाख रुपए है वो टोटली जीरो हो जाएगा। मतलब उसको 100 परसेंट नीचे आने की जरूरत नहीं है। आपने टेन एक्स का लेवरेज लिया है तो वो केवल 10 परसेंट ही अगर आपके ट्रेड के अपोजिट चला जाता है तो आपका फंड जीरो हो जाएगा। तो इससे ये पता चलता है कि आप जितना ज़्यादा लेवरेज लेंगे उतना ज़्यादा रिस्क आप सभी लोग के लिए रहेगा। अगर आप हंड्रेड एक्स का लेवरेज लेते हैं और ट्रेड अपना ओपन करते हैं तो केवल मार्केट एक परसेंट ही ऊपर गया तो आपका जो फंड है वो दुगना हो जाएगा, लेकिन अगर एक परसेंट नीचे आ गया तो आपका फंड पूरी तरह से जीरो हो जाएगा। तो कोशिश करिएगा अगर आप लोग ट्रेड ओपन कर रहे हैं तो टेन एक्स के ऊपर मत जाइएगा, फाइव एक्स, और अगर आप लोग एकदम बिगनर है, कुछ भी नहीं जानकारी है, तो फाइव एक्स से नीचे आप टू एक्स, थ्री एक्स, ऐसे फोर एक्स के करीब कर लीजिए। अब नीचे आते हैं, यहाँ पर लिमिट करके आ रहा है, तो लिमिट में आपका जो प्राइस जो अभी चल रहा है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मार्केट में आपको क्या करना है, केवल अपना यूएसडीटी यहाँ पे डालना है, लेवरेज सेट करना है, और जैसे ही आप लॉन्ग एंड शॉर्ट करेंगे तो आपका ट्रेड ओपन हो जाएगा जो करंट प्राइस चल रहा होगा, ठीक है। नीचे आप सभी को टीपी एंड एसएल दिख रहा होगा, इसका मतलब यह है take profit and stop loss. और नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे बाई एंड लॉन्ग दिख रहा है और सेल एंड शॉर्ट दिख रहा है। अब इसका मतलब आप लोग समझ लीजिए, लॉन्ग मतलब ये हो गया कि अभी बिटकॉइन प्राइस चल रहा है पचपन हज़ार डॉलर करीब का। अब आपको यहाँ से लगता है, चार्ट आपने देखा और आपको चार्ट एनालिसिस करने के बाद ये पता चल रहा है कि बिटकॉइन यहाँ से ऊपर जाने वाला है, तो हम लोग यहाँ पे लॉन्ग करेंगे, ठीक है। और लॉन्ग करने पे बिटकॉइन का प्राइस आपने जिस प्राइस से लॉन्ग किया, ऐसे मैं, मैं यहाँ पे पचपन हज़ार दो सौ डॉलर से लॉन्ग किया हूँ और ये जितना ऊपर जाएगा मैंने लॉन्ग किया है तो हमें प्रॉफिट होगा। वहीं अगर ये नीचे जाने लगेगा तो हम लोग को लॉस होने लगेगा। और वहीं शॉर्ट का मतलब ये है कि आपको ये उम्मीद है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाला है, तो आपने अपना शॉर्ट ओपन कर दिया। अब अगर नीचे जाएगा मार्केट, आपने जितना प्रेडिक्शन किया उसी हिसाब से अगर नीचे जाएगा तो आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा, लेकिन अगर ये ऊपर जाना स्टार्ट हुआ तो आपको लॉस होने लगेगा। ये मैं आपको लाइव करके दिखा देता हूँ। जैसे बीटीसी का चार्ट ओपन है, ये एक दिन का चार्ट है, तो अगर आप फ्यूचर ट्रेड कर रहे हैं तो वन डे का चार्ट मत ओपन करिएगा, आप इसको और भी ज़्यादा नीचे ले आइएगा, फाइव मिनट या उससे भी नीचे, ठीक है। मैं यहाँ पे फाइव मिनट का जो चार्ट है वो ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपने अगर प्रेडिक्शन किया कि यहाँ से बिटकॉइन प्राइस ऊपर जाएगा मार्केट वाले पे, जो अभी मार्केट प्राइस चल रहा होगा सीधे वहीं से हमारा ट्रेड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा जो टोटल फंड है, टोटल यूज करूंगा, तो मार्केट वाला मोड पे आप आ, अपना ट्रेड ओपन करेंगे तो जो प्राइस चल रहा होगा तुरंत उसी पे आपका ट्रेड ओपन हो जाएगा। ये फास्ट तरीके से अगर आप लोगों को करना रहता है, कभी कभी लगता है कि हाँ मार्केट यहाँ से नीचे जाने वाला है या ऊपर जाने वाला है, तो तुरंत आप मार्केट मोड वाला इस्तेमाल करिए और सीधे उसको लॉन्ग कर दीजिए या शॉर्ट कर दीजिए। यहाँ पे मैं लॉन्ग कर देता हूँ और जैसे मैंने यहाँ पे लॉन्ग किया है वैसे आप देख सकते हैं हमारा जो पोजीशन है ये ओपन हो गया है। एंट्री जो प्राइस है वो fifty five two 93 के करीब का है, अभी प्राइस उससे ऊपर चल रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं मार्केट प्राइस यहाँ पे दिख जाएगा आपको, लिक्विडेशन प्राइस दिख जाएगा, मतलब कि ये लिक्विडेशन जो प्राइस है 49,941 के करीब अगर बिटकॉइन आता है तो हमारा जो ये यूएसडीटी लगा हुआ 52 डॉलर करीब का वो जीरो हो जाएगा, वो रिकवर नहीं होगा, पूरी तरह से जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो मार्जिन रेशियो आपको दिख जाएगा, जो आपने यूएसडीटी यूज किया है वो यहाँ पर दिख गया, लगभग 50 डॉलर के करीब का है। प्रॉफिट आपका क्या अभी चल रहा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। राइट साइड में आप सभी को यहाँ पे दिख रहा होगा take profit and stop loss, तो आप इस पर आके आ, अपना जो टेक प्रॉफिट है तो आप यहाँ पे सिंपली अपना टेक प्रॉफिट अगर कर देते हैं कि 55 या 56 के करीब का आएगा तो मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हो जाना चाहिए। और वहीं आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना चाह रहे हैं कि अगर प्राइस यहाँ से पाँच परसेंट नीचे जाता तो यहाँ पे मेरा ट्रेड क्लोज हो जाए, तो यहाँ पे आप इस दोनों प्राइस को डाल के कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आपका take profit and stop loss एक साथ लग जाएगा। और एक चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ, मेरे पास केवल 50 डॉलर के करीब का था, लेकिन मैंने यहाँ पे 10x के करीब का लेवरेज लिया है, तो जो ट्रेड ओपन हुआ है वो ओपन हुआ है, आप देख सकते हैं लगभग लगभग पाँच सौ डॉलर के करीब का। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि ये जो प्रॉफिट हो रहा है हमको ये 500 डॉलर के हिसाब से हो रहा है। अगर यहाँ से मार्केट 10% करीब का ऊपर चला जाता है तो मुझे जो प्रॉफिट होगा ये 500 डॉलर के हिसाब से होगा, मतलब कि उसका 10% 50 डॉलर करीब का, तो मतलब केवल 10% ऊपर जाने से मेरा जो फंड है वो दुगना हो जाएगा। क्लोज करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे क्लोज ऑल पोजीशन करके दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है, कंफर्म पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो पोजीशन क्लोज हो जाएगा। अब सेम इसी प्रकार से जैसे आपको लगता है कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा, आपने चार्ट एनालिसिस किया कि हाँ मार्केट यहाँ नीचे जाने वाला है, तो आप यहाँ लेवरेज सेट करिए और आप मार्केट प्राइस से तुरंत आप कर सकते हैं। और यहाँ से आपने शॉर्ट पोजीशन ओपन कर दिया, सेल पे क्लिक कर दिया, ठीक है। जैसे आप सेल पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपका पोजीशन यहाँ पे ओपन हो चुका है। एंट्री प्राइस आप देख सकते हैं fifty five to sixty two के करीब का है। मार्केट प्राइस अभी आप देख सकते हैं उससे ऊपर चल रहा है, मतलब हमने प्रेडिक्शन किया था कि यहाँ से मार्केट नीचे जाएगा, लेकिन यहाँ से मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया है, अभी देखिए फिर से नीचे आया। और लिक्विडेशन जो प्राइस है आप देख सकते हैं, अब लिक्विडेशन प्राइस अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो आपका जो है लॉस होना स्टार्ट होगा। तो आप देख सकते हैं सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड करीब का अगर प्राइस जाता है बिटकॉइन का तो मेरा जो फंड पूरी तरह से लिक्विडेट हो जाएगा। अब इसको भी आपको क्लोज करना है तो आप सभी आके यहाँ से क्लोज ऑल पोजीशन कर सकते हैं और आपका जो ट्रेड है वो क्लोज हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप फ्यूचर ट्रेड अपना कर सकते हैं। कुछ चैलेंज भी चल रहे हैं, ट्रेडिंग चैलेंज, आप देख सकते हैं कॉपी ट्रेडिंग चैलेंज इस समय चल रहा है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों को जानकारी नहीं होती कैसे मार्केट मतलब ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ज़्यादा समय भी नहीं होता है, तो वो लोग क्या करते हैं ट्रेडिंग बॉट्स का इस्तेमाल करते हैं, कॉपी ट्रेडिंग का भी इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे मैं आप सबको नेक्स्ट कॉपी ट्रेडिंग के बारे में बताता हूँ, जिसमें आप सबको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको केवल दूसरे के ट्रेड को कॉपी करना है। कुछ ऐसे एक्सपर्ट होते हैं जो ट्रेड करते हैं, उन्हीं के ट्रेड को आपको कॉपी करना है। आ, आप उसका ट्रेड कॉपी कर रहे हैं तो उसके बदले जो प्रॉफिट होता है उसमें कुछ परसेंटेज ये लोग भी रखते हैं। ये जो फंड है वो Binance के पास ही होता है, तो इसमें कोई ज़्यादा रिस्क नहीं है कि आपका पैसा जो है किसी और के पास चला गया तो वो फंड आपका चोरी हो जाएगा। बस यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये रहती है कि आप जिस ट्रेडर का कॉपी कर रहे हैं ट्रेड, क्या उसका ट्रेड सही जा रहा है कि ख़राब जा रहा है। आप पहले ये चीज़ देख लीजिए, उसके बाद ही इनका आरओई देखना है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो आप देख सकते हैं इसने जो पिछले 90 दिन के अंदर लगभग लगभग 2500% करीब का प्रॉफिट दिया है, ठीक है। और ये जो ग्राफ आप सभी को दिख रहा है जिसका कंटिन्यू ऊपर ही जा रहा है, अच्छा ही जा रहा है, उसको ही हम लोग को सेलेक्ट करना है। और इसके साथ साथ ए यू एम हम लोग को भी देखना है कि जितना ज़्यादा फंड ये मैनेज कर रहा होगा उतना ज़्यादा ये पता चलेगा कि ये ट्रस्टेबल है। इस तरह से आप कॉपी ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे ट्रेडिंग बोर्ड्स भी दिख रहा है, बाइनेंस ऑप्शन भी दिख रहा है। अगर इन सब के ऊपर आप लोग को वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं डेडिकेटेड वीडियो इन सब टॉपिक पे बना दूंगा। कॉपी ट्रेड अगर आप लोग करने जा रहे हैं तो ऐसे ही किसी बंदे का ट्रेड कॉपी मत कर लीजिएगा जहाँ पे आपको नुकसान हो जाए। यहाँ पे भी आप सभी को अच्छे से ही देख समझ के ही किसी भी लोग का कॉपी करना, और यहाँ पे भी लॉस होने के चांसेस हैं। अगर आपको मैं दिखाऊँ, जैसे एम पे आप जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे ऐसे ट्रेडर हैं जि, जिनका जो ट्रेड ओपन किया है वो लॉस में गया। तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों बाइनेंस फ्यूचर से रिलेटेड, अगर आप लोग का अभी भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। बाकी फ्यूचर ट्रेड से अर्निंग करने के बहुत सारे तरीके हैं, मैं आप सभी को एक एक करके इसके बाद बताऊंगा। तो सबसे पहले आप लोग फ्यूचर ट्रेड करना सीख लीजिए, छोटे से अमाउंट से स्टार्ट करिएगा। अगर आप लोग का पोर्टफोलियो सौ डॉलर है तो आप सभी केवल केवल फाइव डॉलर से स्टार्ट करिएगा। रिस्क के बारे में आप सबको मैंने बता दिया है, रिवॉर्ड भी है लेकिन सही तरीके से करने पे ही रिवॉर्ड मिलेगा, नहीं तो हमेशा से यहाँ पे नुकसान ही होता। अगर आप लोग इसको अच्छे तरीके से सीख लेते हैं और इस वीडियो पर आप सभी का अच्छा रिस्पॉन्स आता है, मुझे लगता है कि आप सभी को इसकी ज़रूरत है, तो मैं आप सभी के साथ कुछ ऐसे ट्रिक शेयर करूँगा जिसका इस्तेमाल मैं केवल करता हूँ। मैं इस वजह से आप सभी के साथ शेयर नहीं करता हूँ। कारण क्या है, फ्यूचर ट्रेड करने वाले जो लोग होते हैं इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, और जो लोग इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पाया वो यहाँ पे लॉस ही कराएगा। बाकी लास्ट में यही कहूँगा कि वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, और अपने क्वेश्चन जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करिए। बाकी इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।